नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो जो भाई आज वीडियो लेकर आया हूं मेजर गौरव आर्या का, अ, इनका, अ, द चाणक्य डायलॉग्स हिंदी का चैनल है और उसमें ये वीडियो बनाया गया है, India will not tolerate any nuisance, Canada's diplomacy at worse. तो आप सबको पता है कि कनाडा की हालत अभी कैसी हुई पड़ी है। ट्रूडो को छुपने की जगह नहीं मिल रही है। ऐसी बैंड बजी है ना ट्रूडो की, ऐसी बैंड बजी है कि अभी उसका असर दिखना बाकी है और असर जल्दी दिखेगा आपको। और भारत से पंगा लेने की कीमत तो चुकानी पड़ेगी ना ट्रूडो भाई, बड़े आपने <laughs> किया ना लफड़े। चलिए देखते हैं कि मेजर साहब क्या बता रहे हैं।
इन्होंने ट्रक ही चलाने और इनके बस का कोई काम वाम है नहीं। जैसा मैं अक्सर कहता रहता हूं, क्या कभी आपने सुना है कि ये खालिस्तानी साइंटिस्ट है? कभी सुना है आपने ये खालिस्तानी जो है ये डॉक्टर है? ये सब ऐसी हैं, ये चौथी पांचवी फेल, अंगूठा टेक, हथियार है ना, ढा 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 ढा, ये यही इनके बस का और कुछ नहीं है इसके अलावा, ठीक है। एनीवे, तो इनके ओसीआई कार्ड होने वाले हैं बंद, यानी कि भारत से इनका रिश्ता हो जाएगा कट ऑफ। ये बात मैं कई महीने से कह रहा हूं, हो सकता है मेरी कई बात किसी ने सुन ली हो या इनके दिमाग में खुद ही आ गई हो, लेकिन government of India well done, NIA well done, foreign ministry well done, आपने बहुत तगड़ा काम करा है। इनके रिश्ते भारत से काटो, जितने इनके रिश्ते भारत से काटोगे इनकी ऑक्सीजन पाइप अपने आप कट जाएगा। इनके जो फेफड़ों में ऑक्सीजन जा रही है ना, that oxygen will be over. अब मैं आपको बताता हूं कैसे। इनकी सारी एक्टिविटी, इनकी सारी ताकत जो है खालिस्तानियों की, ये कनाडा से नहीं आती, जस्टिन ट्रूडो से नहीं आती, ये इनके भारत में कॉन्टैक्ट से आती है, राइट। जस्टिन ट्रूडो को खालिस्तानियों से बड़ी मोहब्बत है। मैं कहता हूं आठ दस के तो मैं टिकट फंड कर दूंगा अगर जस्टिन ट्रूडो की सरकार, मैं जस्टिन ट्रूडो की बात नहीं कर रहा, मैं कैनेडियन गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं, आठ दस के तो टिकट मैं फंड कर दूंगा खुद, major Gaurav Arya one way ticket fund करूंगा यहां से लेकर कनाडा, जो शहर में फ्लाइट जाती है डायरेक्ट फ्लाइट जाओ, वापस मत आना, वहीं पे गंद मचाना अपना खालिस्तानी गंद। जितने भी खालिस्तानी सपोर्टर इंडिया में बहुत कम है, बहुत कम है, लेकिन जो भी हैं पांच सौ भी होंगे, हजार भी होंगे, उसमें से दस का तो टिकट मैं देने का वादा करता हूं यहां पे। वन वे टिकट, वापस नहीं आओगे तुम, वन वे भागो यहां से। यहां पे होनी चाहिए हाउस कीपिंग बड़ी सॉलिड, पूरा टकाटक जिसको कहता है ना, जिसको निकलना है, और बाहर वालों को अंदर आने से मना करो, तभी जाके गंद हमारा जाएगा कनाडा, जो हमारे घर का कूड़ा करकट है वो पहुंच जाएगा कनाडा, और वो डील करेगा जस्टिन ट्रूडो। और वैसे भी आपने इनके जब ओसीआई कार्ड बंद कर दिया, इनकी प्रॉपर्टी बंद कर दी, इनके फेसेस आपने वहां पे कंप्यूटर पे डाल दिए, हर एक एयरपोर्ट पे आएंगे कैसे? ये साइकिल चला के आएंगे? आना तो जहाज से ही है, और जहाज से आएंगे हर एक एयरपोर्ट पे ये इंडिया के इनकी शक्लें हैं। जब आओ arrest, on arrival arrest, jail में डालो, ट्रायल करो, जिंदा गया लाश बाहर निकले इसकी, ये होना चाहिए खालिस्तानियों के साथ, जिंदा जाए जेल के अंदर और 20-50 साल के बाद इसकी लाश बाहर से निकले, दे दो परिवार वालों को। एप्पल पॉलिशिंग कैनेडियंस, अच्छा ये चाहते हैं कि इसमें देखिए कॉर्नर करना और रेलेवेंस ढूंढना, ये तो बात है, लेकिन इसमें एक और है कि lot of Pakistanis are in Canada. बहुत सारे पाकिस्तानी, इनके जर्नैल जितने भी चोर जनरल हैं इनके, इनके चोर आईजी पुलिस जो इनका टॉप बंदा आईजी, हमारे डीजी होता है, इनके आईजी होता है, इनके पुलिस के चोर, इनके ब्यूरोक्रेसी के चोर, इनके जज महाचोर, इनके जर्नैल महाचोर, सबके सब कनाडा में है, सबके सब कनाडा में है बस। और ये और अपने रिश्तेदारों को लाना चाहते हैं। तो ये कह रहे हैं कि जितना ये जस्टिन ट्रूडो की तारीफ में बात करेंगे, हो सकता है कि जब वो ब्रेड खाएगा तो कोने की कुछ सख्त होती है ना, बंदे नहीं खाते, कहता ज़्यादा जल गई है, ब्रेड होती है ना कभी जल जाती है कोने से तो नहीं खाते, हो सकता है टेबल से नीचे फेंक दे तो नीचे टॉमी खड़ा हो, टॉमी पूंछ लाए फट से खा ले। इस चक्कर में है पाकिस्तानी दोस्तों। और इन लोगों का कहना कि साहब इंडिया ने निज्जर को, इंडिया को जरूरत नहीं है निज्जर को मारने की, निज्जर वैसे ही मर जाता है यार, निज्जर वैसे ही मर जाता है। ये डुनिके डुनाकू मर गया, इसके पहले कौन मर गया, ये सब आपस में एक दूसरे को ठोकते रहते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, इंडिया को कुछ कर, इंडिया क्यों, देखो इंडिया डिप्लोमेसी में यहां पर है, टॉप पे वर्ल्ड में, जी ट्वेंटी समिट हो रहा है, लोग आ रहे हैं, अमेरिका का प्रेसिडेंट आ रहा है यार। यहां पे फॉरेन ऑफिस में बड़े बुद्धिमान, बड़े अकलमंद, जिसको पुराने टाइम पे कहता था ना बड़ा विद्वान पंडित आदमी टाइप के, उस सेंस में मैं बोल रहा हूं विद्वान, ये उस टाइप के लोग बैठे हैं यहाँ पे। आपको लगता है कि ये लोग बोलेंगे कि अच्छा हमारी जितनी भी डिप्लोमेसी है, अरबों खरबों डॉलर की हमारी ट्रेड है, इकोनॉमी चल रही है, ये चल रहा है, वो चल रहा है, एक दो कौड़ी के निज्जर को जाके गोली मार दो और इन सबको खतरे में डाल दो, डू यू थिंक ऐसा कुछ होगा? आप सच बताइए, क्या आपको लगता है कि ऐसा कुछ होगा? छोटा मोटा अगर पंजाब में वो इंटरफेरेंस कर भी रहा होगा, इसका मतलब देखिए आप कभी ये नहीं चाहेंगे, इंडिया कभी ये नहीं चाहेगा कि इंडिया के हाथ गंदे हों। अगर कांड करना है फिर बड़ा कांड करेंगे। निज्जर के मरने से पहले निज्जर को कोई जानता नहीं था यार। अगर इंडिया कहता है कि हाफिज सईद को निपटा दिया, तब मुझे बात समझ में आती है कि हाफिज सईद का शिकार कर दिया। अब सर्दियों में शिकार जो होगा वो तो जंगली सुअर का होगा ना, जैसे हाफिज सईद है, बड़ा जंगली सुअर, आप उसको ठोको। ये जो लोग कहते हैं कि निज्जर को, who, who the hell is Nijjar यार, निज्जर को कोई जानता भी नहीं था उसके मरने के पहले, वो तो मर गया, इन्होंने हल्ला कर दिया, निज्जर निज्जर मार दिया, निज्जर मार दिया, तब हमें पता लगा कि निज्जर जैसा भी बंदा था। Nobody knew about Nijjar. अब ये देखो, ये AP Dhillon. अब AP Dhillon क्या कहता है देखो जी, AP Dhillon कहता है स्प्रेड लव नॉट हेट। ये वही है जिसने तिरंगे को अपने जूते में पहना था अपनी चीज प्रमोट करने के लिए कि कंट्रोवर्सी हो जाए, ठीक है जी। देखो, spread love not hate, let's start thinking for ourselves and not let hateful, hateful influences program our beliefs. We are all one. Let us not let man-made social, let's not let man-made social constructs divide us. Division has gotten us to this point, but unity is the key to the future. मैं गारंटी दे सकता हूं AP Dhillon ने ये नहीं लिखा। AP Dhillon can't put three sentences together यार, क्या बात कर रहे हो। ये इनकी पीआर टीम इनको लिख के देती है, ये भी बैल बुद्धि है, लेकिन ही हैज ट्वीटेड, इसका मतलब ये जिम्मेदारी ले रहा है। मैं जवाब देता हूं AP Dhillon, ये जो तुम बकवास कर रहे हो यहाँ पे बेटा, ठीक है, बकवास कर रहे हो जो तुम पूरी की पूरी, तुम जाके शुभ को ये क्यों नहीं बोलते कि तूने हमारे देश का नक्शा, अब सब कह रहे हैं हम भारतवासी हैं, ये हमारी मिट्टी है, ये है। क्या तुम अपने पेरेंट्स की फोटो डालोगे जिसमें पेरेंट्स का सर नहीं है? बताओ, मैं पूछ रहा हूं तुमसे, क्या अपने माँ बाप की फोटो डालोगे जो कंधे से ऊपर कुछ है ही नहीं, सर उड़ा हुआ है? तो तुमने भारत माँ की फोटो ऐसे कैसे डाल दी? जब अपनी खुद की माँ की तुम फोटो ऐसे नहीं डाल सकते, तुमने भारत माँ की फोटो ऐसे कैसे डाल दी कि बिल्कुल सर उड़ा हुआ वहां पे दिख ही नहीं रहा? तुम्हें शर्म नहीं आई? यहां से कह रहे हो we love, what love, we don't want this kind of घटिया लव। थूकते हैं वैसे तुम्हारे लव के ऊपर। ये लव है तुम्हारा? जो बंदा अपने देश से प्यार नहीं कर सकता वो माँ बाप से प्यार नहीं कर सकता। ये लव वव की है ना, ये सब चौंचलेबाजी, ये लेफ्ट लिबरल्स को सिखाना, हमें मत सिखाना बेटा AP Dhillon. और मैं एक और बात बता दूं, आज मैं क्लियर कर देता हूं, <clears throat> तुम लोग या तो लाइन पे आ जाओ, ठीक है, या तो तुम लाइन पे आ जाओ, या भारत से तुम्हारा दाना पानी कर देंगे बंद, ठीक है। ये जो तुम लैम्बोर्गिनी के आके ये सब करते हो ना, सब घुस जाएगा बेटा मामला, सब घुस जाएगा, मानो मेरी बात। मैं खुद सड़क पे उतरूंगा, ठीक है। मुझे इतने मेरे फॉलोअर्स नहीं है, इतने मेरे लोग नहीं हैं, लेकिन जहां पे देश की बात है मैं आवाज उठाऊंगा। और मैं जानता हूं कि जो पेट्रियोटिक भारतवासी हों मेरे साथ सड़क पर खड़े होंगे, और हम चाहे सौ दो सौ ही हों, सौ दो सौ ही हों, we will ensure that unless you apologise, right, our protest against you will be peaceful. हम शांतिप्रिय तरीके से प्रोटेस्ट करेंगे, लेकिन हम तुम्हारे खिलाफ ऐसा ओपिनियन बना देंगे कि तुम हिंदुस्तान में जहां से गुजरोगे लोग थूकेंगे तुम्हारे ऊपर। एवरीथिंग एक्सट्रीमली पीसफुल। हम आएंगे भी नहीं जहां पे तुम हो। इतना पीसफुल प्रोटेस्ट होगा कि जहां पे तुम हो हम वहां पे आएंगे भी नहीं, लेकिन हम तुम्हारी जिंदगी नरक कर देंगे, तुम्हारा म्यूजिक करियर बर्बाद हो जाएगा जब तक तुम माफी नहीं मांगोगे। तुमने कैसे कराई है? और AP Dhillon, तुम क्या कर रहे हो उसको? तुम नहीं समझा रहे, तुमसे उम्र में छोटा है वो लड़का, उसकी ठीक से मूछें नहीं आई, तुम उसको नहीं समझा रहे, और फिर कह रहा कि I was born in this country, this is my country also, this is my motherland. और सुन, झूठ मत बोल, this is not your motherland. अपनी मां की बेइज्जती करके मां बोलने का हक तुमने खो दिया, समझे? Be loyal to your country. और ये ये यहां पे विक्टिम कार्ड मत खेलना, पंजाबी नॉन पंजाबी, ये करा है वो करा है। और तुम जो कह रहे हो पंजाब ने खून बहाया है, बिल्कुल बहाया है, सही बात है, बहाया है, पंजाब ने खून बहाया है। जो ट्वीट पे लिख रहा ना अपना शुभ कि पंजाब ने खून बहाया है, बिल्कुल बहाया है, सच बात है, पंजाब ने खून बहाया है, पंजाबियों ने खून बहाया है, कौन मना कर रहा है यार, बिल्कुल बहाया है, सदियों से बहाया है। लेकिन जैसा मैंने कल बोला था ना, तमिलनाडु वालों ने भी बहाया है, उत्तर प्रदेश वालों ने भी बहाया है, उत्तराखंड वालों ने भी बहाया है, मणिपुर वालों ने भी बहाया है। ऐसा नहीं कि सिर्फ पंजाब में खून लोग बहा रहे हैं देश के लिए और देश के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं, बाकी जो पूरे मुल्क के 140 करोड़ लोग हैं वो घास छील रहे हैं, ऐसा नहीं है। ये गलतफहमी मत पालना, ये म्यूजिक वीडियो तक गलतफहमी ठीक लगती है। जो तुम्हारे फैंस है ना, अकल के अंधे, जो तुम बस ये व्हाट अ सॉन्ग, ये मत करना हमारे सामने।
तो जो भी यूथ है, अगर उन्हें लगता है कि शुभ जो है वो आइडल है और ये ढिल्लों, क्या नाम है, AP Dhillon आइडल है और ये लोग जो हैं वो इंडिया का अपमान करेंगे और उन्हें छोड़ दिया जाएगा, बख्श दिया जाएगा, तो ये वो इंडिया है नहीं बॉस। जो जैसा करेगा वैसा भरेगा, और प्रोटेस्ट हम करेंगे। और ये बात बिल्कुल सही कही मेजर साहब ने कि जिंदगी नरक बना दी जाएगी, और विदाउट वायलेंस। इसमें कोई वायलेंस की जरूरत नहीं है, कोई वायलेंस की जरूरत नहीं। हर बार मार पिटाई कुटाई जरूरी नहीं होती। मुंह मोड़ना, आप जिधर से जाओगे ना आपको लोग पूछेंगे नहीं, आपको लोग थूकेंगे नहीं, अपने आप धीरे धीरे आप सड़ते रहोगे, ओहो कोई पूछ नहीं रहा, अरे यार कोई बात नहीं कर रहा, अरे यार क्या हो रहा है। तो लाइन पे तो बेटा तुम सब लोग आओगे, चिंता मत करो, लाइन पे तो आना पड़ेगा, आओगे ही। तो ये सब सोने के हार और ये जो पहने जा रहे हैं ना, वो सारे किससे हैं? इंडियंस की वजह से हैं। गोरों को क्या समझ में आता भाई तुम्हारे गाने? गोरे कौन से तुम्हें देखते हैं? देखते इंडियंस हैं, तो देखना बंद कर देंगे। तो पावर बहुत है सोशल मीडिया में, याद रखना। जिस पावर पावर का दुरुपयोग तुम कर रहे हो, उस पावर का सदुपयोग करेंगे हम।
हम तुम्हारे बारे में कभी कुछ नहीं बोलते, आज तक मैंने कभी comment नहीं करा तुम लोगों के बीच में, तुम्हें जो करना है करो, पर देश के बारे में बोलोगे फिर लोग खड़े हो जाएंगे यहाँ पे। और ये जो लोग हैं, we are the silent majority, हम चुप रहते हैं, हम कुछ नहीं बोलते। हम कभी किसी मूवी ये बॉयकॉट कर दो, ये बॉयकॉट, मैंने आज तक बोला? मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है। तुम मूवी बनानी है बनाओ, नहीं बनाना मत बनाओ, भाड़ में जाओ, मैं तो वैसे भी नहीं देखता। लेकिन अगर तुम देश के खिलाफ बोलोगे फिर मैं खड़ा हूँगा, और मैं खड़ा हूँगा फिर मैं सारा कामकाज छोड़ के, मैं बता रहा हूँ सब कुछ, सब कुछ काम धंधा बंद करके, चाबी लगा के फिर मैं तुम्हारे पीछे पड़ूंगा। और पीसफुल प्रोटेस्ट करके, सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया में प्रोटेस्ट करके, I will make sure that you apologise to this country. अभी भी टाइम है, सुधर जाओ। तो दोस्तों एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है जिसका नाम है चंद्रा आर्या, और ये हिंदू हैं और ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है कैनेडियन पार्लियामेंट के, और ये जस्टिन ट्रूडो की पार्टी के हैं, और इन्होंने आवाज उठाई है जस्टिन ट्रूडो के खिलाफ, तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ इन्होंने आवाज, क्योंकि गुरपतवंत सिंह पन्नू ने थ्रेटन करा है। और जो कनाडा में जो खालिस्तानी हैं, पन्नू तो अपना यूएस का है, जो कनाडा में जो खालिस्तानी हैं उनके साथ मिलके थ्रेट दी गई है। अब ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो चंद्रा आर्या जी हैं, आर्या साहब ये कह रहे हैं कि साहब एक बात बताओ, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच के चलते आप किसी को धमका दोगे कि हम तुम्हें मार देंगे? ये तुम्हारी फ्रीडम ऑफ स्पीच है? ये बात मुझे समझ में नहीं आई। क्या बोला मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चंद्रा आर्या ने? और यही चीज है, देखिए वो बात जो कर रहे हैं ना चंद्रा आर्या साहब, वो बात तो कर रहे हैं लॉजिकल कि आप किसी को मार देंगे, आप किसी को काट देंगे, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं हो सकती, राइट। लेकिन ये बात क्या जस्टिन ट्रूडो मानेगा? वो कभी नहीं मानेगा यार, वो कभी नहीं मानेगा। उसने वो खालिस्तानियों, उसको पता है कि अगर उसको प्रधानमंत्री बना रहना है तो फिर उसको ये सब करना पड़ेगा। उसका करना ये जरूरी है, खालिस्तानियों के सपोर्ट के बिना नहीं। वो जगमीत है जो ना बंदा, जगमीत सिंह, जगमीत सिंह जो पॉलिटिशियन है, जगमीत की पार्टी तो सपोर्ट कर रही है उसको, तब तो प्रधानमंत्री बना है। कल अगर ये रूल ऑफ लॉ की बात करता है कनाडा में, अगर ये कहता है कि नहीं यार धमकी वमकी मत दो, प्यार मोहब्बत से रहो, वो हार जाएगा, क्योंकि खालिस्तानी है ही टेररिस्ट और Jagmeet Singh is a terror supporter. भाई जो जगमीत सिंह है, फोटो दिखाओ जरा जगमीत की, this man is a terror supporter. ये दिल से टेररिस्ट है, ये दिल से खालिस्तानी है, चाहे मुंह पे ये प्यार मोहब्बत की बातें करता हो, चाहे मुंह पे ये प्यार मोहब्बत की, ये इसने अपने नाम को प्रोनाउंस कैसे करते हैं Twitter पे ये दिखाया है कि Jagmeet you know is pronounced as Jug and rhymes with hug. ये देखो मोहब्बतें देखो, और बैठता उठता किसके साथ है? खालिस्तानियों के साथ। ये तो इसकी कारकर्दगी है भैया। और दोस्तों आखिरी खबर आज की स्विट्जरलैंड से आई है कि स्विट्जरलैंड में बुरखा बैन हो गया। अभी इजिप्ट ने करा था बुरखा बैन, स्विट्जरलैंड में बुरखा बैन हो गया, फ्रांस में बुरखा बैन हो गया, लेकिन भारत में कोई कुछ इसके ऊपर आवाज नहीं उठा रहा। क्यों? अगली सर्दियों में जाना है ना इनको स्विट्जरलैंड में स्कीइंग करने के लिए, और गर्मियों में जाना है ऐशो आराम करने के लिए। हमारे लेफ्ट वाले बहुत अमीर हैं भाई, ये आप और हम जाते हैं नैनीताल और शिमला, ये सब लोग स्विट्जरलैंड जाते हैं। अब स्विट्जरलैंड ने बुरखा बैन कर दिया, ठीक है, उन्होंने बोला नहीं चलेगा, कुछ भी नहीं चलेगा यहाँ पे, जाओ। और सबके लिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ मुसलमानों के लिए करा। फ्रांस ने तो यहां तक बोल दिया तुम क्रॉस नहीं पहन सकते, तुम्हारा रिलीजन तुम घर के अंदर पहनो क्रॉस, तुम्हें जो करना करो घर के अंदर, कोई नहीं, नोबडी। इस टाइप की सेक्युलरिज्म जो है ये यूरोप में अब जन्म ले रही है, इस टाइप की सेक्युलरिज्म फ्रांस की तो बहुत पहले की है, अब स्विट्जरलैंड ने भी बोल दिया कि burqa is banned, you can not wear the burqa in public. तो दोस्तों यहां पे हमारा वीडियो खत्म होता है।
चलिए दोस्तों, वीडियो खत्म हो गया और आपने देखा मेजर साहब ने बिल्कुल खरी खरी बात की, तो बातें बिल्कुल सही। और इंडिया किसी भी कीमत पर किसी भी तरह का न्यूसेंस एक्सेप्ट नहीं करेगा, वो चाहे किसी कंट्री से आए, कहीं से भी आए। और कनाडा ने बड़ी गलती की है और कनाडा के लोगों को भी इस बात का अंदाजा हो चला है और इसीलिए कनाडा के लोगों में भी ट्रूडो के खिलाफ नाराजगी बढ़ रही है। लोग नाराज हो रहे हैं कि ये इसने तो पूरे देश को शेम पर ला दिया, मतलब शर्म महसूस कराई है इस पूरे देश को। और जो दूसरा ये नाजी वाला हुआ है, ये तो भाई साहब एक तो नीम ऊपर, क्या कहते हैं, एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा, तो ये वाली हालत हो गई है ट्रूडो की। और ट्रूडो के खिलाफ पूरे कनाडा में माहौल जबरदस्त तरीके से बन गया। तो मुझे तो लग रहा है कि अमेरिका और इंडिया ने मिलकर ट्रूडो को फंसा दिया, एक तीर से दो शिकार हो गए। अमेरिका इसमें डबल एजेंट का काम कर रहा था कि एक तरफ से वो भारत पर भी अंकुश लगाना चाहता था और ट्रूडो से अपना हिसाब बराबर करना चाहता था। दूसरी तरफ भारत भी ये समझ रहा है कि भाई अमेरिका उस पर दबाव बढ़ा रहा है, तो उसने भी मिलकर भाई ट्रूडो का भी किया और खैर या लोग आपस में निपट लेंगे। तो मुझे लग रहा है कि ये जो आपस में खींचतान चल रही है, एक दूसरे से जो हिसाब किताब बराबर किए जा रहे हैं, ये बड़ा मज़ेदार गेम चल रहा है।
खैर ठीक है, इसमें थोड़ा भारत का भी नुकसान होगा, थोड़ा अमेरिका का भी नुकसान होगा, लेकिन बड़ा नुकसान किसको होगा? बड़ा नुकसान होगा कनाडा को। कनाडा की जनता से देखिए हमें कोई वो नहीं, कोई नाराजगी नहीं। तो कनाडा की जनता फैसला करे और कनाडा में रहने वाले लोग फैसला करें कि उन्हें ट्रूडो चाहिए या दुनिया भर का साथ चाहिए। अब दोनों में से एक चुनना होगा उनको। तो जाहिर सी बात है कि भाई लोकतंत्र है तो दुनिया के बिना तो दुनिया चलेगी नहीं ना, कनाडा चलेगा नहीं। तो देखते रहिए अभी क्या क्या होता है। और मुझे याद आ रहा है कि कई जगहों से, कई देशों से, पावरफुल कंट्रीज से बयानात आने लगे हैं जो ट्रूडो के खिलाफ हैं। भारत वाला थोड़ा सा मामला पीछे जा रहा है, अब ये नाजी वाला मामला जो है वो गर्म हो रहा है, लगातार गर्म हो रहा है। और जाहिर सी बात है यार, आप हिटलर को कैसे सपोर्ट कर सकते हो, आप नाजी को कैसे सपोर्ट कर सकते हो? आप नावी ना, नाजी के लिए कनाडा में, जिस कनाडा ने नाजियों के खिलाफ लड़ाई लड़ी अलाइड फोर्सेस के साथ मिलकर, उसकी पार्लियामेंट में आप फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर एक नाजी को मतलब सम्मान दे रहे हो, नाजी को सम्मान दे रहे हो। सोचिए, इससे बड़ी विडंबना और क्या होगी? कुछ नहीं हो सकता। तो देखते रहिए, अभी बहुत मजा आने वाला है आगे जियोपॉलिटिक्स में। comment करके जरूर बताएं। जल्द मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।